हेलो दोस्तों, Lovely Inu और Shiba Inu के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं। सारी लेटेस्ट अपडेट इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है, लास्ट तक वीडियो में बने रहेगा। फिलहाल अगर मार्केट की बात करें तो कल की डेट में काफ़ी अच्छा खासा बाउंस बैक नजर आया था। फिलहाल अगर ट्रेंडिंग की बात करें तो एल यहाँ से रिमूव हो चुका है, जो कि नंबर वन पर रहा करता था हमेशा। फिलहाल पॉलीगन आ चुका है, क्योंकि इसने अपनी मेटावर्स के रिगार्डिंग एक अनाउंसमेंट दी है जो आने वाले कुछ महीनों में होने वाली है। मैंने इसके रिगार्डिंग आपको पहले भी, आज से एक डेढ़ महीने पहले भी बताया था, जो टॉप फाइव मेरी पिक्स थी अगर अल्ट कॉइन की बात की जाए तो उनमें पॉलीगन मैटिक शामिल था, जिलिका शामिल था, एक्सआरपी शामिल था, और उन पर आपको अभी भी निगाहें रखना चाहिए। फिलहाल अगर Lovely Inu की बात करें दोस्तों तो Lovely Inu की जो प्राइस है वो थोड़ी बहुत डाउन गई है, मार्केट के अगेंस्ट जाता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि मार्केट आज भी अच्छा खासा बुलरन दिखा रहा है, रिकवरमेंट दिखा रहा है। कल काफ़ी अच्छा बाउंस बैक आया था मोस्ट ऑफ the altcoin के अंदर भी, लेकिन Lovely Inu की प्राइस थ्री नाइन की सीरीज में आ चुकी है, जो कि ज़्यादातर फोर सिक्स फोर सेवन की सीरीज़ में हुआ करती थी आज से दो दिन तीन पहले अगर आप देखोगे। अगर Lovely Inu की बात की जाए तो फिलहाल सारा का सारा जो अपडेट्स है, सारा का सारा जो इनका फोकस है वो कहीं ना कहीं एल एस टी टोकन यानी कि लवली स्वैप टोकन पर ही है। उसकी लिस्टिंग से लेकर उसकी प्राइस का जो सारा कुछ चल रहा है बिटमार्ट के अंदर, चाहे उसका ऑडिट वगैरह सारा कुछ, उसका कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस, तो सारा कुछ उसी के रिगार्डिंग बात हो रही है। इसके अलावा कोई बात नहीं हो रही। अब लोगों को चाहिए कि कुछ अपडेट्स उसके रिगार्डिंग भी है जो कि इसकी एनिवर्सरी पर होने वाला है, यानी कि दस एक्सचेंजेस पर जिस जो इसकी लिस्टिंग की बात है तो वो कौन से टोकन की होने वाली है, कौन से नहीं टोकन की होने वाली है। क्योंकि टेलीग्राम पर जो इसके Lovely Inu होल्डर्स हैं, जो इन्वेस्टर है, वो यही पूछ रहे हैं कि भैया ये बता दो कि जो थर्टीन ऑफ July को यानी कि एनिवर्सरी के दिन जो लिस्टिंग होने वाली है वो A R C twenty tokens की होने वाली है या बेप ट्वेंटी टोकन की होने वाली है। तो इसमें काफ़ी क्लियर है, अगर कुछ टोकन बेप ट्वेंटी टोकन के भी लिस्ट होते हैं कुछ एक्सचेंजेस पर तो काफ़ी अच्छा खासा पंप आपको वहाँ नज़र आएगा। मैंने आपको पहले ही बोल दिया है कि आपको जस्ट थोड़ा सा पेशेंस दिखाना है और एनिवर्सरी तक वेट करना है, आपको अच्छा खासा गोल्डन चांस मिलने वाला है अपना प्रॉफिट बुक करने का। तो इस चीज़ की मैं आपको अश्योर कर सकता हूँ। लेकिन दोस्तों जो लोग बोल रहे हैं कि दो जीरो किल कर देगा, तीन जीरो किल कर सकता है, तो ये सारी चीज़ें दोस्तों थोड़ी सी मतलब श्योर नहीं है कहीं ना कहीं, क्योंकि टेन एक्स तक मैक्सिमम मैं प्रॉफिट लेके चलता हूँ, मैक्सिमम हंड्रेड एक्स हो सकता है, लेकिन कुछ लोग वन थाउजेंड एक्स भी आपको दिखा रहे हैं। कुछ यूट्यूबर्स आपको ये भी बोल रहे हैं कि यहाँ से ये एक रुपया चला जाएगा, तो ये कोई भी चीज़ पॉसिबल नहीं है फिलहाल। अगर Shiba Inu की बात की जाए दोस्तों तो Shiba Inu काफ़ी अच्छे खासे मोमेंटम में चल रहा है, काफ़ी अच्छे, काफ़ी लंबे दिनों से अगर कहा जाए तो पिछले सात आठ वीक से, और शिबेरियम दोस्तों इसी साल आने वाला है। मैंने आपको बोल दिया है कि ये दोबारा से ten to hundred x profit दे सकता है। कुछ लोग बोलते हैं कि Shiba Inu ने जितना भी प्रॉफिट देना था वो ऑलरेडी ये दे चुका है, क्योंकि इसकी प्राइस जो है अभी काफ़ी अच्छे खासे लेवल पर है। जैसा कि अगर आप देखोगे तो फिलहाल भी चार जीरो नज़र आते हैं अगर यूएसडी के पेयर में देखा जाए तो वन के, और ये यही इसका साइड वेव चल रहा है कहीं ना कहीं पिछले दो हफ्तों से। तो Shiba Inu काफ़ी अच्छी खासी पोजीशन पर है, डाउन में नहीं जा रहा है, चाहे मार्केट कितना भी फ्लक्चुएट कर रहा है। अब मार्केट में जैसा ये रिकवर आया, अगर इस तरह से आगे एक दो बार और रिकवरमेंट आता है तो Shiba Inu टेन एक्स काफ़ी जल्दी दे सकता है। शिबेरियम के बाद में अकेला शिबेरियम ऐसा अपडेट है जो इसको टेन एक्स तक ले जा सकता है। नया एटीएच बनने वाला है दोस्तों डेफिनेटली सीबीआरएम आने के बाद में, क्योंकि सीबीआरएम की काफ़ी ज़्यादा चर्चे हैं। फिलहाल बर्निंग की अगर बात करें तो पिछले 24 आवर में काफ़ी बड़ी बर्निंग हुई है, ह्यूज बर्निंग, जो कि लगभग सात मिलियन, सात सौ सड़सठ मिलियन से भी ज़्यादा की बर्निंग हुई है। और ऐसी बर्निंग दोस्तों एक ही दिन में नहीं हुई है पिछले अगर आप चार पाँच महीनों में देखा जाएगा तो। अगर आप ट्रांजैक्शन के थ्रू बर्निंग की देखोगे दोस्तों तो उसका रेशो दोस्तों लगभग यही है 112 मिलियन के आसपास। लेकिन बाकी की जो बर्निंग हुई है वो डायरेक्ट बर्निंग की गई है कुछ सेलिब्रिटीज़ के द्वारा और खुद इनकी टीम के द्वारा, विलेज रेस्टोरेंट के द्वारा भी की गई है दोस्तों, क्योंकि उसका जो कॉन्टैक्ट एड्रेस है वो भी शो हो रहा है कहीं ना कहीं इसके बर्निंग एड्रेस पर अगर आप ट्रांजैक्शन देखोगे तो। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि Shiba Inu में बर्निंग काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है कहीं ना कहीं, और डेली बेसिस पर अगर इसी तरह से बर्निंग होती रही तो Shiba Inu की सप्लाई आने वाले कुछ सालों में काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाएगी। तो इसका प्राइस अगर देखा जाए कि अगर एक दो साल में या लॉन्ग टर्म में, तो कुछ लोग बोलते हैं कि यार कभी Shiba Inu एक डॉलर जा सकता है, तो हाँ डेफिनेटली एक डॉलर भी जा सकता है, दस डॉलर भी जा सकता है अगर आप अगले पाँच सालों तक देखोगे तो। तो यही इसका प्राइस प्रेडिक्शन रहता है। लेकिन 2020 एंड तक अगर आप देखोगे तो आप टेन एक्स नॉर्मली लेके चल सकते हो कि इतना जा सकता है, क्योंकि उसका भी सबसे बड़ा रीज़न इसकी बर्निंग नहीं है, वो है सीबीआरएम। तो फिलहाल ये था Lovely Inu और Shiba Inu के रिगार्डिंग। अगर आपको इन्फॉर्मेशन सही लगी तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। फिलहाल के लिए बाय बाय, thank you.